की बड़भना मखा बड़भना मखा को बनाता हो। यह बाख कुम लोग सब जाके हरेगा अंधेगा को बननारेगा किसा ननननता और गज़िकी इनननता उसको नातन कंपणी में रहनाता हूं . पर दिसे जड़े आई आप नहीं नहीं यह बात हंड्रेट परसेट है तुँ अधिश्व कल्यां को ऐसा नहीं आया तड़ी पार होके वस्व कल्यां को आया हाँ अभेश्व को तड़ी पार करके वापस देशना है इतना बड़े बड़े बात करता हूं में पचाजार से जिता हूं, साटवजार से जिता हूं तु शाटवजार वोड ले करा आभाद में बड़े पचाजार लीग का लेगा 40% सरकार करनाटक राज में है इधार 140% का इम्मेन है को तो ओगरी 140% ठाया फिर अगले सा थराब हो गया तो फिर और एक 100% कहेंगे बनके बना रहे हैं से रोड हो लोग DJP सरकार को आरक्षन जो कॉंग्रेस पार्टी इतने सालों से दिया जो सम्मिदान दिया वो भी पच्चरा नहीं है उनको वो भी पच्चरा नहीं है जो गरीब लोग है जो शोशित लोग है उनको फिर कांटने के लिए माइनारेटी लोगों का 4% कम कर दिया है बाकी स्टी में भी 2% कम कर दिया है ऐसे काम करने का क्यूं कूं सब लोग जो गरीब लोग है जो शोशित लोग है उनके पेंट मारने का काम यह सरकार कर रहा है MLA भी कर रहे है हर जगे ऐसा ही हो रहा है पर किता 6 इंच का 3 इंच का डाबर दलना है 1 इंच के डाबर का रोड बना रहे है है ना? उसमें क्योंकि अब एक औरड़ी 140% खाया फिर अगले साथ खराब हो गया तो फिर और एक 100% काईगे बलके बना रहे है इसा रोड़ देज साल तो अब उसका किता हो गया अठा मेने कर रहा है वो अठा मेने की दर है 20-24 मेने हो गया है उसको इक कम बोलके उसमें भी सिंपती मारने की कोशिश कर रहा हो समझे una 20 मेने हो गया हो में मेया पिछले में अपम एप्र मैं में एलेक्षर है दोब ऱ चोवीस मेने हो गया और के नन बडवन अमगा बडवन अमगा अईसा बुलारा में बुलारा अल्द्ट बडवन और gravity तो किसा नननत और गेलची दिरी नननत उसको नातक कंपनी मेरे ना तो अग्यार नहीं नहीं यह बाद हंड्रेट परसेट है तुम जा के बुलबर्गे में तुमारे जो रिष्टे आरें पूछो कैसा है उनके वो बस्वाकल्यान को इसा नहीं आया तडी पार हो के बस्वाकल वो बोलता है आद्य का नाम लेता है तो किते वार मिले वने किते वार मिस्टर बने तू किते वार मना बाद के पुष्णाया करता ईब्रकर एक बाकवर्ड लीडर एक शत्रिया लीडर को इतने बड़े बात करता है इतना बड़ा जी बना ये इतना बड़ा ये सब आपके हाथ में है ये सब बातें आप वोटर सब पहुंचाना है यहां पर जो हम चर्चा कर रहे है जो बात कर रहे हैं ये हर एक आगमी के निमाग में जाना है, ठीक है, अगले बार वो बोलने के पहले, दस बार सोचना, आलरडी सोचना शुरू हुआ, ऐसे बहुती से बोलने होगे, क्योंकि, देखिए, हम कोन भी रहने दो, छोटा आप्मी रहने दो, बड़ा आप्मी है रहने दो, हम सब हुए हमारे बाप के बेटे है, डर्थे भी किदर हुआ हुआ है, अगर अच्छे ौस्सक्रीटी से काम करेंगे, कोन अगर, कोन अच्छा काम कर रहा है, कोन कर रहा है और लोग किश्कवाश्री मत देता है वो मेले बनता है क्यों पहिंगे हैं भाग करना है है कि ने तो हम लोग आप लोगों का साथ है हमारे पूरे लोग लोगों का यह मार्क दर्शन है जादा नहीं कहता मैं आप लोग अपने अपने बूत में, अपने अपने गाउं में, अपने अपने दोस्तों को, अपने अपने रिष्तेदारों को हाथ जोड़ के विनंती करो, अच्छे कांडेट मिले हैं, हमारे को, कॉंगरेस पार्टी को, कॉंगरेस पार्टी इस बात जीत रहा है, कॉंग चार बात बोलो करांच के हमाबाली रहें के ऐसे ही आप लोगों के से मिलकर काम करेंगे, बोलते होई और अब इतने संख्या में आए और हमारे ब्लॉट प्रेशन दोनों ब्लॉट प्रेशलेंट को और एक बार धन्यवाद कहते हों और हमारे पूरे जो लीडर्स आए, सबी लोगों को वह धन्यवाद कहते हुए, और इसमें और क्या और बोले तो यह जो आरक्षन दिये है, है ना, अब इनको बीजेपी सरकार को आरक्षन जो कॉंग्रेस पार्टी इतने सालों से दिया, जो सम्मिधान दिया, वो भी शोशित लोग है, उनको फिर कानने के लिए, माइनौरिटी लोगों का 4% कम कर दिया है, बाकी स्थी में भी, हाँ, वो भी 2% कम कर दिया है, ऐसे काम करने का क्यों, कोन, सब लोग, जो धरीब लोग है, जो शोशित लोग है, उनके पेंट बारने का काम, यह सरकार कर रहा है, MLA भी कर रहे है, हर जगे ऐसा ही हो रहा, 40% सरकार करनाटक राज में है इधर 140% का MLA आप लोग देखें का आप लोग रोड का हालत देखें का जब दाउं को आता है जब उसका प्रोग्राम हो रहा है ना दाउं को आता है ना, इतना बड़े-बड़े बात करता है, मैं पचाज़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ फिर अगले साथ थराब हो गया तो फिर और एक 100% खाएंगे बोलके बना रहे हैं इसा रोड़ तो इस सब बाते हम लोगों में ही मालूँ रहे तो बस नहीं है ये कॉंग्रेस पार्टी काम धोद करती है प्रचार कम करती है तो स्टाइल चेंज करना है प्रचार चादा करना है लोगों को बोलते रहना है और हमारे लोगों को एक बार बोले को समझ में नहीं आया दस बार बोलिए उनके दिमाग में जाते सका बोलिए आप बोलते बोलके में पूरा विश्वास है आप लोगों को और एक बार मैं धन्यवाद कहते हुए धन्यवाद कहता हूँ और हमारे मैं इतना भाषन दिया ही नहीं अब तक तो इसलिए हर जगे 10 मिन बार देता हूँ लेकिन आज एक मौका है आप लोगों से बात करने का इसलिए दिया और एक बात और यह बहुत इंपोर्डेंट है आन बारा नॉमिनेशन होने वाला है ऐसे ही 12 बचे कहांपर होने वाला है कैसे होने उसका क्या प्रोग्राम है हम सब लोग मिलके डिसकस करके आप लोगों को बताएंगे लेकिन 18 तारिक को नॉमिनेशन फिक्स है 18 तारिक को आप लोग आना और 18 तारिक को पूरा दिन आप लोग हमारे साथ रहना पड़ता त्योंकि नॉमिनेशन एक 11 बचे शुरू होता तीन बच उसका परकिरिया तीन चार बचे तक ठतम होता जब तक आप सब लोग रहना जब तक आप लोग अब तीन-चार दिन है उ हो भी हमारे पंचायत के बूत के गाओं के सबी लीडर्स भी एक राउन मारने वाले हैं तो आप लोग उनको भी सहकार दीजिए अपना क्या भी है टिपणी बगरा देना है वो दीजिए लेकिन डिसकस करने से जादा काम करें यह हाथ जोड़के विनति करते हैं डिसकेशन होते ही दूसरे गाओं को पहुंचना पड़ता है आप समझ रहे हैं क्या जी समझ रहे हैं तो काम करिए जो भी है एक मैला मैनत करेंगे एक मैने हमारे नाम साट मैंने हमारे तुम्हारे ना ये बात आप याद रखिए और फिर आप लोगों को धन्यवाद कहते होगे मैं मेरे दो बात खतम करता हूँ जय है